आपका स्वागत है विद्यार्थी मित्रों। हम लोग क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग में सेकंड यूनिट अब देखने वाले हैं। इस यूनिट को हमने तीन अलग अलग भागों में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले एरे, फिर आगे हम लोग देखेंगे फ़ंक्शन, फ़ंक्शन किस तरह से बनाए जाते हैं, किस तरह से हम लोग फ़ंक्शन को कॉल कर सकते हैं विद इन प्रोग्राम या फिर एचटीएमएल प्रोग्राम के थ्रू पेज से कैसे कॉल करेंगे। और तीसरे में हम लोग देखेंगे स्ट्रिंग। तो आइए शुरुआत करते हैं अभी सेकंड यूनिट की, एरे इन जावास्क्रिप्ट। आज के हमारे इस वीडियो लेक्चर का जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव है वो सबसे पहले हम लोग देखेंगे definition of array, how to initialize and access array elements. फिर हम लोग देखने वाले हैं changing array element and properties and methods of array. ठीक है, तो एरे की डेफिनेशन के साथ हम लोग शुरुआत करेंगे। जैसा कि आपको पता है array is a set of homogeneous element. ठीक है, यहाँ पे भी लिखा है an array is a special variable which can hold more than one value at a time. Simple variable हम लोग जावास्क्रिप्ट में बनाएँगे var a is equals to ten, अगर मुझे कोई इंटीजर वैल्यू स्टोर करनी है। लेकिन अगर उसी जगह अगर मुझे सेट ऑफ इंटीजर वैल्यू, एक से ज़्यादा अगर इंटीजर वैल्यू स्टोर करनी हो तो मैं वहाँ पर इस्तेमाल करूँगा एरे का। तो एरे का इस्तेमाल करना है यानी जावास्क्रिप्ट में क्या करना है, आपको मल्टीपल वैल्यूज स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर प्रोवाइड करनी है ताकि आपका एरे इनिशियलाइज हो सके। जैसा कि सबसे पहले यहाँ सिंटैक्स दिया है, हम लोग वेर, वेर नाम का या लेट नाम का जो कीवर्ड है उसका इस्तेमाल करेंगे टू डिक्लेयर अ वेरिएबल। तो अब तो हम लोग लेट नहीं, वेर नाम की कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे। तो उसके बाद में हम लोग एरे नेम देंगे, असाइनमेंट ऑपरेटर, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी लिस्ट ऑफ वैल्यूज़ है, एक से ज़्यादा जो भी वैल्यूज़ है वो हम लोग यहाँ पे इनिशियलाइज करेंगे। जैसा कि आप नीचे देख पा रहे हैं, यहाँ एक एग्जाम्पल दिया मैंने बाइक्स का। तो बाइक्स नाम का हमने एक एरे क्रिएट किया है जहाँ पे तीन अलग-अलग कंपनियों के हमने बाइक्स की कंपनियों के नाम इनिशियलाइज किए। नाउ जावास्क्रिप्ट में बाइक्स क्या है, यहाँ पर एक एरे। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं हम लोग। इसी एरे को जो सब सिंपलेस्ट वे में हमने बनाया, कुछ इस तरह से भी, ये जो ग्रीन में आपको दिखाई दे रहा है, इस तरह से भी हम लोग बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए हमें क्या करना है, न्यू एरे नाम के कीवर्ड का, new array, array is a class, यहाँ पे हम लोग ऑब्जेक्ट्स बना रहे हैं, न्यू कीवर्ड उसके पहले आपको यूज करना है। तो जावा एरे की डेफिनेशन आपने देखी, array is a set of similar element. ठीक है, एक से ज़्यादा अगर वैल्यूज है तो इनिशियलाइज करने के लिए हम लोग एरे वेरिएबल का इस्तेमाल करेंगे। सिंटैक्स हमने देखा, वेर कीवर्ड से शुरू होगा, एरे नेम, असाइनमेंट ऑपरेटर, जो भी मल्टीपल वैल्यूज हैं वो हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर देंगे और दो वैल्यू को सेपरेट करने के लिए कॉमा का इस्तेमाल करेंगे। फिर चाहे वो आपका कैरेक्टर हो या इंटीजर हो या स्ट्रिंग वैल्यू हो, जो भी वैल्यू हो उनको सेपरेट करने के लिए बीच में सेपरेटर करके हम लोग इस्तेमाल करेंगे कॉमा का। तो ये एग्जाम्पल आपके सामने है, एक तरीका जहां आप लोग वेर और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वैल्यू का इनिशियलाइजेशन इस तरह से कर सकते हो। दूसरा तरीका है एरे नाम का एक ऑब्जेक्ट ही आप बना सकते हो, तो वहां पे हम लोग इस्तेमाल करेंगे न्यू एरे नाम से वैल्यूज़ को, एरेज को वहाँ पे डिक्लेयर करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करेंगे कि दोनों में डिफरेंस क्या है। पहला जो तरीका है वो सबसे सिंपलेस्ट है, आसान है और बहुत फास्ट एग्जीक्यूट होता है। दूसरा तरीका है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन एग्जीक्यूशन स्पीड ऑफ प्रोग्राम जो है वो इस सेकंड एग्जांपल के साथ में आपके प्रोग्राम की कुछ स्लो हो जाती है। ठीक है, तो डेफिनेशन देखा, सिंटैक्स देखा, एग्जाम्पल भी हम लोगों ने एक देख लिया है। अब हम लोग देखेंगे how to access array element. तो जावास्क्रिप्ट में दोस्तों आप लोग हमेशा एरे को एक्सेस कर सकते हो बाय इंडेक्स नंबर। हमने सी, सी पी पी, जावा में भी देखा है, उसी तरह से जावास्क्रिप्ट में भी हम लोग जो भी एरे एलिमेंट्स है उसको एक्सेस करने वाले हैं इंडेक्स नंबर से। ठीक है, जैसा कि यहाँ एग्जाम्पल फिर से हमने लिया कि अगर मैंने एक बाइक नाम का एरे बनाया है तो इस बाइक्स में जो भी मेरे तीन एलिमेंट है उनको मैं एक्सेस कर सकता हूँ। जैसा ये आप एग्जाम्पल में देख पा रहे हो कि मुझे ये वैल्यू डिस्प्ले करना है, तो डिस्प्ले करने के लिए हमने क्या इस्तेमाल किया, बाइक्स ऑफ जीरो। एरे के एलिमेंट दो तरीके से एक्सेस होते हैं, बाय नेम और बाय नंबर। तो जावास्क्रिप्ट में सिंपल एरे अगर है तो उसको एक्सेस करने के लिए जो मेथड इस्तेमाल होती है उसे कहा जाता है न्यूमेरिक मेथड, जहाँ पे इंडेक्स नंबर का इस्तेमाल होता है। लेकिन यही अगर आप एरे ऑब्जेक्ट बनाओ तो वहाँ पे आप लोग बाय नेम भी एक्सेस कर सकते हो। तो यहाँ सिंपल एरे है, तो इस सिंपल एरे केस में हम लोग एरे एलिमेंट को एक्सेस करेंगे विथ इंडेक्स नंबर, जैसा कि आप एग्जाम्पल में देख पा रहे हो। मैंने यहाँ पर एक छोटा सा प्रोग्राम बनाया है, हम लोग उस प्रोग्राम को सीधे एग्जीक्यूट करके देखेंगे पहले। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे एक एरे प्रोग्राम आपका वेब ब्राउजर में से एग्जीक्यूट हुआ है। तो जावास्क्रिप्ट में एरेज के लिए यहाँ पे दिखा है सबसे पहले जो हमारा बाइक था company Hero, Bajaj and TVS. तो हम लोगों ने सारे के सारे जो यहाँ पे एलिमेंट्स हैं, जो भी एलिमेंट्स एरे के थे वो सारे के सारे यहाँ पर हमने डिस्प्ले किए। तो प्रोग्राम जो इस तरह के स्क्रिप्ट के लिए लिखना था वो कुछ इस तरह से था। यहाँ पे हमने वन बाय वन सभी को डिस्प्ले किया है। ठीक है, तो हमेशा की तरह जावास्क्रिप्ट के प्रोग्राम में यहाँ पे हमने दो पार्ट बनाए, पहला हेड पार्ट था और दूसरा बॉडी। बॉडी के अंदर हम लोगों ने जाके पूरी स्क्रिप्ट लिखी और उसी को एग्जीक्यूट किया। इस प्रोग्राम को हमने सेव एज किया था एक एच टी एम एल, और बाद में आप लोग उसको सिंपली डबल क्लिक करके ब्राउजर से एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो ये तरीका हुआ आपके प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन का। एलिमेंट अगर आपको एक्सेस करना है, क्या करना है आपको, इंडेक्स नंबर का इस्तेमाल करना है। आप लोग सिंपली उस एरे एलिमेंट को एक्सेस कर सकते हो। आगे हम लोग देखेंगे changing an array element. Array में जो भी आपने वैल्यूज चेंज करना है तो उसका तरीका क्या है। तो सिंपली है, हमने देखा अभी अभी एरे में जब भी एक्सेस को एलिमेंट करना हो तो आपको क्या यूज़ करना है, इंडेक्स नंबर। उसी तरह से यहाँ हम लोग array name with index value, जो भी पोजीशन पे की वैल्यू आपको चेंज करना है वो आप यहाँ पे मेंशन करो और वैल्यू प्रोवाइड करो। जैसा कि यहाँ एक एरे बनाया है, एक मोबाइल नाम का हमने एरे बनाया जिसमें नाम दिए सैमसंग, ओप्पो एंड सोनी। ठीक है, तो हमको जो भी mobile of one, mobile of one देखो किस तरह से होगा। ये सैमसंग कहाँ है, इंडेक्स नंबर ज़ीरो, वन पे है ओप्पो और टू पे सोनी। तो हमको मोबाइल वन यानी ओप्पो जहाँ पर लिखा है उसको हमको चेंज करना है नोकिया पे। ठीक है, तो सिंपली आपने कॉल किया एरे विथ इंडेक्स पोजीशन, जो भी उस एरे में उसकी पोजीशन है, इंडेक्स वैल्यू, वो आपने मेंशन की और सिंपली उसको वैल्यू से रिप्लेस किया। तो बड़ा आसान सा तरीका है changing array element, array name with index with value आपको वहाँ पे प्रोवाइड करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो, अगर मैं सिर्फ एरे नेम लिखता हूँ तो यहाँ पूरे के पूरे एरे एलिमेंट एक्सेस किए जा सकते हैं। ठीक है, पिछले एग्जाम्पल में आपने देखा था कि हर एरे एलिमेंट को हमने सेपरेटली एग्जीक्यूट किया था इंडेक्स नंबर देके, लेकिन यहाँ मैंने कोई इंडेक्स वैल्यू यहाँ पर मेंशन नहीं की है। तो जब भी आप लोग सिंपल एरे नेम लिखते हो तो सारे के सारे एरे एलिमेंट्स आपके डिस्प्ले होते हैं। दोस्तों जब भी मैं वीडियो पे आपसे बात करूँ तो उस वक्त आप थोड़ा सा कर्सर पे, कंप्यूटर के स्क्रीन पर या मोबाइल स्क्रीन पर जो मेरा कर्सर का मूवमेंट है उस पर ध्यान दें। तो यहाँ पर जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि जब भी हम लोग सिंपल एरे नेम लिखेंगे तो इसका मतलब है कि आप लोग पूरे एरे एलिमेंट एक्सेस कर रहे हो। तो अब यहाँ पे एरे जब डिस्प्ले होगा तो एरे डिस्प्ले होते वक्त पहला एलिमेंट होगा Samsung, then Nokia and Sony. Initialize करते वक्त था सैमसंग, ओप्पो एंड सोनी, तो ओप्पो को हमने ओवरराइट किया विथ नोकिया। तो इस तरह से simply array name with index value हम लोग वैल्यू चेंज कर सकते हैं एरे में। अगले स्लाइड में हम लोग देखेंगे दोस्तों जावास्क्रिप्ट में एरे के साथ में कौन सी प्रॉपर्टीज हमको मिलने वाली है और कौन से मेथड्स हमारे पास में अवेलेबल है। तो यहाँ पे एरे को अब ट्रीट किया गया है as a object, simple array में नहीं, लेकिन जब भी आप लोग एरे एज एन ऑब्जेक्ट बनाते हो तो आपके पास में ये अवेलेबिलिटी हो जाती है। आपके पास में अलग अलग प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज यानी वेरिएबल, वेरिएबल अवेलेबल हो जाते हैं और मेथड्स। जैसा कि अगर कोई आपके पास में स्ट्रिंग एरे है तो लेंथ आपको वहाँ पे क्या पता, it is a property, और ये आपको क्या सजेस्ट करती है कि कितने एलिमेंट्स आपके पास अवेलेबल है। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ा सा आगे हम लोग बढ़ेंगे। तो यहाँ पे प्रॉपर्टी है लेंथ, एरे के अंदर प्रॉपर्टी लेंथ, मोबाइल नाम का जो मैंने एरे बनाया था उसकी साइज जो भी है जीरो वन टू, तो ये टू इस यहाँ पे स्टोर होगा एक्स में। कुछ मेथड्स जैसे सॉर्ट, नाम से ही पता चलता है मोबाइल के जो भी एलिमेंट्स है उसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने के लिए हम लोग उस पर सॉर्ट मेथड अप्लाई करेंगे। तो एरे की प्रॉपर्टी हुई लेंथ, मेथड है सॉर्ट, कॉन्कैटिनेट, ज्वाइन। दो अगर एरे है एलिमेंट्स, आपको उनको कॉन्कैटिनेट करना है, ज्वाइन करना है, तो हम लोग इस्तेमाल करेंगे कॉन्कैट। ठीक है, एरे में के दो एलिमेंट्स को।
ज्वाइन करना है, ठीक है, तो वहाँ पे जैसा कॉन्केनेट में सेपरेटर आपको मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे दोनों एलिमेंट ज्वाइन करके मिलेंगे। तो ये कुछ मेथड्स है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये स्लाइड ज़रूरी है दोस्तों। पेपर में एक एक बार पूछा है difference between concat and join और explain various properties and method of array. तो इस स्लाइड पे आपको ध्यान देना, बड़ा आसान सा है। वेरिएबल इनिशियलाइज किया, मोबाइल डॉट लेंथ यानी एरे नेम डॉट लेंथ आपने लिखा तो आपको एरे की साइज मिल गई। अगर कोई मेथड अप्लाई करना है लाइक सॉर्ट, कॉन्केटिनेट, जॉइन, तो आप लोग क्या करोगे फिर से, क्योंकि यह हमेशा रिटर्न करती है एक वैल्यू, तो सॉर्टिंग के बाद में जो भी सॉर्टेड एरे है वो स्टोर करने के लिए हमने एक वेरिएबल लिया, एरे नेम डॉट सॉर्ट उस पर अप्लाई किया। इस स्लाइड में हम लोग दोस्तों देखेंगे कि किसी एरे एलिमेंट को अगर हमें वन बाय वन डिस्प्ले करना है। पिछले स्लाइड में मैंने बताया था कि अगर आपको complete array once once time अगर डिस्प्ले करना है तो हम लोग एरे नेम सीधे लिखेंगे, लेकिन एलिमेंट बाय एलिमेंट अगर आपको डिस्प्ले करना है, वन बाय वन अगर आपको डिस्प्ले करना है तो आप लोग लूपिंग का, जैसा कि यहाँ पे मैंने बताया फॉर लूप का भी इस्तेमाल कर सकते हो या फॉर ईच मेथड का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो उसका इस्तेमाल करके आप लोग element one by one display करोगे। तो इस प्रोग्राम के लिए क्या किया हमने, एक एरे डिक्लेयर किया फ्रूट्स नाम का और उसमें कुछ वैल्यूज लिए हैं जैसे banana, orange, apple and etcetera. फिर हमने लेंथ कैलकुलेट की, फॉर लूप के अंदर जाने के बाद में एरे को हमने डिस्प्ले किया। तो यहाँ पे मैंने कुछ टैग इस्तेमाल किए ताकि वो बुलेट्स, जब भी ये वेब पेज मेरा डिस्प्ले हो तो कुछ बुलेट वहाँ पे आना है। आपको ध्यान देना है जो मैंने बोल्ड किया हुआ है टेक्स्ट, जैसे कि एरे हमने डिक्लेयर किया, फिर हमने फॉर लूप लिया है और फॉर लूप के अंदर हम लोगों ने array element one by one display किए। जैसे इसकी शुरुआत कहाँ से, फ्रूट्स ऑफ ज़ीरो से, फ्रूट्स ऑफ ज़ीरो पे है बनाना, फिर फॉर लूप इंक्रीमेंट करेगा एक से, क्योंकि हमने यहाँ यूनरी इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ किया, तो वन पे ऑरेंज, टू पे एप्पल और थ्री पे मैंगो हमें डिस्प्ले होगा। तो एक डेमो, ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होने के बाद में किस तरह से दिखेगा तो ये हम लोग देखते हैं। फिर से जावास्क्रिप्ट में एरे हम लोग देख रहे हैं और वन बाय वन एलिमेंट अगर आपको डिस्प्ले करना है वेब पेज पे, अंडर वेब ब्राउजर आपको ये मैसेज डिस्प्ले करना है, एरे एलिमेंट्स डिस्प्ले करना है, तो आप लोग फॉर लूप या फॉर ईच या वाइल लूप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख रहे हो जो भी एरे एलिमेंट है वो हमारे अपीयर हो चुके हैं। आगे स्लाइड पे चलते हैं दोस्तों हम लोग। यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं एडिंग एरे एलिमेंट। अगर आपको कोई एलिमेंट और उसमें ऐड करना है, आपकी एरे की साइज एक है, उसमें कुछ और एलिमेंट आपको ऐड करना है, जैसे यहाँ मेरे एरे की साइज है थ्री, अब मुझे उसके फोर्थ लोकेशन पे और ऐड करना है। जैसे एक एरे हमने बनाया branch, mechanical, civil, computer, EJ already है, उसमें और एक ब्रांच पाँच फिफ्थ नंबर पे मुझे ऐड करना है, that is I F. तो हम लोग वहाँ पर पुश मेथड का इस्तेमाल करेंगे। To add array element in JavaScript we use push. तो ये पुश क्या करेगा, आपके एलिमेंट को, जो भी आप एलिमेंट यहाँ पे स्पेसिफाइड करते हो उसे एरे में एंड में ऐड करेगा।
थोड़ा दोस्तों, जैसे हमने शुरुआत की थी कि जावास्क्रिप्ट में अगर सिंपल एरे है तो वहाँ पे आप लोग एलिमेंट को एक्सेस कर सकते हो via numeric, that is index value से, इंडेक्स नंबर से। दूसरा एक तरीका और होता है कि एरे एलिमेंट आप लोग बाय नेम भी कॉल सक, कर सकते हो। जैसा मैंने यहाँ रेड लाइन में बताया कि एक पर्सन नाम का अगर आपने एरे बनाया है तो वहाँ पे आप लोग फर्स्ट नेम कॉल कर सकते हो। तो इस तरह से ये तभी मुमकिन है। जावास्क्रिप्ट में ये भी तरीका पॉसिबल है एरे में से एलिमेंट निकालने का, लेकिन वहाँ पे आपको इसे बनाना पड़ेगा एज अ ऑब्जेक्ट, वहाँ पे की एंड वैल्यू इस तरह से पेयर प्रोवाइड करनी पड़ेगी, तभी आप एसोसिएटिव एरे अप्लाई कर सकते हो। सिंपल अगर एरे है, जैसा कि यहाँ पहले एग्जांपल में ब्लू लाइन में दिखाया है कि पर्सन आपका एक एरे बना है और उसमें कोई एलिमेंट आपको जीरो पोजीशन पे ऐड करना है जॉन नाम से, तो आप लोग इंडेक्सिंग का इस्तेमाल करो, आप लोग नेम कन्वेंशन का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो इन केस कि अगर आपका एरे सिंपल है तो। सबसे पहले यूनिट में हम लोगों ने देखा था कि अगर हम लोगों को एरे बनाना है विथ की एंड वैल्यू तो ये तरीका हमारा काम करेगा। तो यहाँ पे हम लोग एरे एलिमेंट नहीं, वहाँ पे एरे के ऑब्जेक्ट्स में हम लोग ऐड करना है। तो ये इस, इस तरीके को कहा जाता है नेम्ड इंडेक्स। और यहाँ पे जो ब्लू लाइन में तरीका बताया है वो है आपका न्यूमरिक इंडेक्स। ठीक है दोस्तों, तो associative array in simple form of array not supported in JavaScript, लेकिन अगर वही ऑब्जेक्ट फॉर्म में है तो सपोर्टेड है। तो ये स्लाइड में बताया array with name index are also called associative array. Name indexing का ये एग्जाम्पल है। अगर ये आपको सपोर्ट होता है तो हम लोग बोलते हैं associative array is available. JavaScript में सिंपल एरे के साथ में it is not possible, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास में एरेज ऑब्जेक्ट्स है तो आप लोग नंबर इंडेक्सिंग का इस्तेमाल कर सकते हो। हम लोग अपने वीडियो के लास्ट स्लाइड में आ चुके हैं। यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि आज हमने क्या पढ़ा। हमने एरे की डेफिनेशन, एरे की डेफिनेशन हमेशा से it is set of similar element या it is set of more than one value. JavaScript में जो लिखा syntax, variable array name is equals to, जो भी आपको, अगर आप ध्यान दो दोस्तों तो यहाँ आपको साइज कहीं नहीं मेंशन करनी है। सी सी पी पी जावा हमने पढ़ा था तो एरे की हमेशा हमको साइज मेंशन करनी पड़ती है, पर जावास्क्रिप्ट में एरे डिक्लेयर करते वक्त आपको साइज मेंशन करना नहीं है। और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी वैल्यू इनिशियलाइज करोगे वो आपकी अवेलेबल हो जाएगी as a array value, array element. फिर एरे को इनिशियलाइज करना है तो आप लोग सीधे कर सकते हो बाय न्यूमरिक वैल्यू, या फिर लूप से भी आप लोग आपके एलिमेंट एक्सेस कर सकते हो। आपको इनिशियलाइजेशन करना हो या एक्सेस करना हो, स्टोर करना हो या एरे एलिमेंट डिस्प्ले करना हो, हमेशा हम लोग इस्तेमाल करेंगे इंडेक्स वैल्यू का। एरे के एलिमेंट भी अगर चेंज करना है तो हम लोग इस्तेमाल करेंगे इंडेक्स वैल्यू का। प्रॉपर्टी हमने देखा एरे की लेंथ प्रॉपर्टी जो आपको एरे में कितने एलिमेंट प्रेजेंट है ये शो करती है। और मेथड्स हमने देखी सॉर्ट, कॉन्कैटिनेट एंड ज्वाइन। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये लास्ट पॉइंट बहुत ज़रूरी है।
यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ क्वेश्चन दिए जो एज एन असाइनमेंट आपको सॉल्व करना है और उसकी स्कैन पीडीएफ कॉपी जो मैंने गूगल का लिंक आपको प्रोवाइड किया है व्हाट्सएप ग्रुप पे, उसे अपलोड करते रहना है रेगुलरली। तो पहला क्वेश्चन है explain array in JavaScript, list any two properties and methods of array. बाद में difference between array and array object. ठीक है, एरे ऑब्जेक्ट बनाना है तो हम न्यू एरे का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, सिंपल एरे में हम लोग न्यू एरे इस तरह का इस्तेमाल नहीं करते। यहाँ पे खाली इंडेक्स नंबरिंग होती है, जबकि यहाँ पे इंडेक्स नंबरिंग और एसोसिएटिव एरे दोनों यहाँ पे अप्लाई होते हैं। ये एक एक्सरसाइज है, आपको यहाँ पे चेंज करना है। Name, get the value, value आपको शो करना है, ऑडी की क्या पोजीशन है, जैसा ज़ीरो वन तो आपके एक्स में वैल्यू वन स्टोर होना चाहिए। तो इसका इंस्ट्रक्शन कैसे आप लिखोगे ये यहाँ पे लिखना है। डिस्प्ले करना है सॉर्टेड एरे, जो भी एरे आप लोग बनाओगे उसको सॉर्टेड लिस्ट में स्टोर करना है और डिस्प्ले करना है। और यहाँ पे आपको फिर से five elements of array in sorted order, कोई भी इंटीजर नंबर ले लो और उस रैंडम नंबर एक एरे लो और उसको फिर सॉर्टेड फॉर्म में डिस्प्ले करो। ठीक है, यहाँ पे आपको फ्लावर नाम का एरे बनाना है जिसमें तीन फ्लावर्स आप लोग स्टोर कर सकते हो। डिस्प्ले द एलिमेंट चार मार्क ले। दोस्तों ये आपके पेपर में आए हुए क्वेश्चंस है, तो हाँ आप देख सकते हो हमेशा आपके पेपर में चार से आठ मार्क का एरे पे क्वेश्चन होता ही है। तो ये कंटेंट आपके लिए ज़रूरी है। डिफरेंस दिया है यहाँ कॉन्केटिनेट एंड जॉइन, इन दोनों के बारे में आपको डिफरेंस लिखना है। तो कॉलम फॉर्म में आप लोग ये बनाकर लिखो, एग्जाम्पल लिखो, सिंटैक्स, ठीक है, और दोनों में क्या डिफरेंस है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में जहां हम लोग देखेंगे फंक्शन। तब तक के लिए गुड बाय।